नमस्कार सभी कर्क राशि के दर्शकों, आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं हमारे आज के इस यूट्यूब, फेसबुक व इंस्टाग्राम में वर्ष 2024 का राशिफल लेकर के कर्क राशि का मैं आज आपके बीच में उपस्थित हूं। मेरा मोटिव यही रहता है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा सटीक जानकारी बताऊं। मेरा मोटिव यही रहता है कि मैं आपको प्रॉपर यह समझा पाऊं कि आखिर ग्रह कैसे वर्क करते हैं। मेरी ये सोच है और इसी उद्देश्य को लेकर के मैं काम कर रहा हूं कि मैं घर घर तक ज्योतिष का दीपक जला सकूं। ज्योतिष क्या है? दो शब्दों का मिलन है, ज्योति प्लस ईश। ज्योति मतलब प्रकाश, ईश मतलब स्वामी, ज्योतिष प्रकाश का स्वामी है और वो सूर्यदेव है। प्रकाश के स्वामी तो सूर्य ही है ना, और सूर्य के ही इर्द गिर्द सब कुछ है। सूर्य ही तो है सबका राजा, ग्रहों का राजा। तो दोस्तों आज मैं बहुत महत्वपूर्ण फल लाया हूं आपके लिए। वो फल लेकर के आया हूं जिसको मैं एक बड़े लंबे समय से तैयार कर रहा था और अब जाकर के वो पूरा हुआ है। तो मुझे लगा कि आपको अब वीडियो के माध्यम से समझा देना चाहिए कि वर्ष की स्थिति क्या रहेगी। अगर आपको कोई ये बता दे कि आपके आने वाले चार महीने अच्छे हैं तो आप अपने आप को उस हिसाब से मेंटली प्रिपेयर कर लेते हैं कि हाँ ये समय अच्छा है तो मेरे को इसमें ज़्यादा मेहनत करनी है, ये समय ख़राब है तो मेरे को इसको ध्यान से निकालना है। यही एक ज्योतिषी की सोच होती है और इसी इंटेंशन के साथ में वह वर्क करता है। मित्रों, प्रेडिक्शन कभी किसी का एक जैसा नहीं मिल पाता क्योंकि सबका अपना अपना ज्ञान है, सबका अपना अपना अनुभव है। मैं जो भी प्रेडिक्शन तैयार करता हूं उसको वैज्ञानिक दृष्टिकोण से लेता हूं। मैं सोचता हूं कि कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है, तो चंद्रमा के मित्र कौन है? वो है बुध और सूर्य। तो मैं सोचता हूं कि फल जब मैं कैलकुलेट करूं तो उस टाइम पर यह देखूं कि आखिर सूर्य की स्थिति, बुध की स्थिति क्या रहेगी पूरे वर्ष में। मैं सोचता हूं कि अगर सूर्य चंद्रमा के सम है गुरु, मंगल, शनि, शुक्र, तो ये कैसा फल दे सकते हैं, इनके पास डिपार्टमेंट क्या है पत्रिका के अंदर, इनके पास जिस घर की जिम्मेदारी होगी उस घर के अकॉर्डिंग ये फल देंगे। और फिर आपके चंद्रमा के साथ कैसा व्यवहार है, तो जाकर के एक अच्छा फल तैयार हो पाता है।
दोस्तों, अब मैं आपको बता रहा हूं और बहुत ध्यान से समझना, चंद्रमा एक कोमल ग्रह है, शुभ ग्रह है, शांति का प्रतीक है। दूध का, दही का, चावल का, चीनी का, पनीर का, जितने भी वाइट चीजें होती हैं उनका कारक है। शरीर में ये वाइट सेल्स का कारक है। मन को नियंत्रित करता है, मन के अधीन इंद्रियां होती हैं। मन पीड़ित तो इंद्रियां पीड़ित। आप खुद नोटिस करो, आप डिप्रेशन में आ जाओ तो आपका काम करने का मन नहीं करेगा, क्योंकि डिप्रेशन देता है ये जब पीड़ित होता है। तो मैं आज यही आपको बताने के लिए आया हूं कि कौन सा टाइम खराब है, कौन सा अच्छा है। अगर आप नेवी में हैं, आपका वाटर प्लांट है, आप डेली जो रोज़मर्रा की चीज़ें होती हैं खाने की, उससे रिलेटेड काम करते हैं, या आपका लीकर का काम है, आपके लिए वीडियो बहुत उपयोगी साबित हो सकती है। तो शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपसे आग्रह करूंगा, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, नोटिफिकेशन बार को, ताकि तुरंत और जल्दी सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए, सबसे पहला पॉइंट ये समझ लीजिए कि शनि आपके लिए पूरे वर्ष भर अच्छे नहीं हैं, और वो इसलिए अच्छे नहीं हैं क्योंकि आपकी राशि कर्क है, ये प्रथम भाव है, मान सम्मान का होता है, यश वैभव का होता है, सामाजिक प्रतिष्ठा का होता है, और इस घर से शनि अष्टम भाव में पड़े हैं, इधर कुंभ राशि में, और वैसे भी शत्रु हैं चंद्रमा के शनि। आपके लिए राहु केतु का ट्रांजिट पूरे महीने बिल्कुल मतलब पूरे साल भर नहीं होगा, और जहां छह नंबर लिखा है वहां केतु हैं तो पूरे वर्ष भर इधर ही रहेंगे, और इधर भाग्य के अंदर आपके राहु बैठे हैं मीन राशि में, तो पूरे वर्ष भर ये यहीं रहेंगे 2024 में। देवगुरु बृहस्पति दिनांक 3 मई तक तो यहां मेष राशि में रहेंगे और उसके बाद आपके लाभ के घर में चले जाएंगे वृष राशि में। ये है मेन बड़ा फल। बड़ा फल मतलब कि अब बाकी कोई एक महीने में ट्रांजिट कर रहा है ग्रह, कोई 20 दिन में कर रहा है, पर ये वो ग्रह हैं जो हिलने नहीं है। शनि राहु केतु तो हिलेंगे भी नहीं, और गुरु भी अप्रैल से एंड से यानी कि मई से इनका परिवर्तन हो जाएगा, तो फिर भी फिर ये भी नहीं हिलेंगे, ये भी वृष राशि में रहेंगे। आप फल सुनिए। कर्क राशि पर शनि की ढैया, पहला पॉइंट है वो ढैया का प्रभाव होने के कारण पूरे वर्ष भर आपकी दौड़ भाग रहेगी, अनावश्यक रूप से आपके खर्चे बढ़े रहेंगे, आपको गुप्त रूप से चिंताएं सताएंगी, आपको रोग का, शोक का, कलह कलेश का, धन की हानि का, आपके किसी निकट बंधु से मतभेद का, कार्यों में विघ्न बाधाओं का, आर्थिक रूप से उलझनों का ऐसा योग बनेगा। ये पूरे वर्ष भर रहेगा। अब ऐसा इसलिए इतनी सारी चीजें मुझे बोलनी पड़ी कि एक तो ढैया, और दूसरा जहां पर 11 नंबर लिखा है वहां आपको शनि बैठे हुए दिखाई पड़ रहे होंगे। वहां से इनकी तीसरी दृष्टि एक नंबर पर जा रही है कार्य व्यवसाय के घर में, नीच दृष्टि। एक दृष्टि जा रही है इनकी धन के घर में, शत्रु राशि पर सिंह के ऊपर, और एक दृष्टि इनकी जा रही है आपकी बुद्धि उन्नति के घर पर। इसलिए मैंने सारी चीज़ों को मिक्स करके आपको बता दिया कि ये आपके लिए वर्ष भर इस प्रकार का गोचरीय प्रभाव शनि ग्रह के द्वारा, शनि की ढैया के द्वारा आपको प्राप्त होगा। यह पहला पॉइंट क्लियर हुआ। अब सेकंड पॉइंट ये कहता है कि वर्ष के आरंभ से लेकर के और दिनांक 14 मार्च, जी हां, वर्ष आरंभ से और 14 मार्च तक विशेष रूप से आपकी कर्क राशि के जो मतलब मंगल की जो नीच दृष्टि है उसका आपको सामना करना पड़ेगा। अब ये मुझे ऐसा क्यों लिखना पड़ा उसका मैं आपको कारण बता देता हूं। और कारण ये है कि मकर राशि के अंदर मंगल रहेंगे, तो मकर के जो मंगल होते हैं ये दृष्टि कहां डालते हैं? सप्तम कर्क राशि पर, और कर्क राशि आपकी ये रही और मंगल रहेगा यहां, तो इस वजह से आपको मानसिक तनाव रहेगा, आपको क्रोध विशेष अधिक रूप से आएगा, ऐसा पत्री कहती है। और दिनांक 15 मार्च से लेकर के और दिनांक 22 अप्रैल 2024 तक मंगल ग्रह अष्टम भाव में रहेंगे इधर कुंभ राशि में। जी हां, कुंभ राशि में। अब ऐसी स्थिति में यहां पर भी बनते हुए कार्यों में अड़चन आएगी, क्योंकि मंगल के पास जो जिम्मेदारी है वो एक तो कैरियर की है, कर्म भाव की, और एक है आपकी बुद्धि की, उन्नति की, यश की, वैभव की, प्रबंधन की, नीति की, शास्त्रकला की, विद्वानता की, और इसको लेकर के मंगल अष्टम भाव में रहेंगे। तो ये भी अच्छा नहीं है, बनते कार्यों में प्रॉब्लम, बाधा उत्पन्न होती है। ये पॉइंट आपके लिए ठीक नहीं नजर आ रहा, मैंने आपको क्लियर कर दिया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है आपके लिए कि दिनांक 16 जुलाई से लेकर के और 16 अगस्त, जी हां, इस समय का विशेष ध्यान रखना, उस टाइम पीरियड में 16 जुलाई को कर्क राशि के अंदर गोचर हो जाएगा सूर्य का, और 16 अगस्त तक यह गोचर रहेगा, और कर्क राशि यानी कि आपके शरीर पर। तो अब ऐसी स्थिति में आपके लिए बहुत सुंदर योग बनेगा। आपको थोड़ा शारीरिक रूप से कष्ट रहेगा, पर मान सम्मान के लिए बहुत अच्छा रहेगा, स्वभाव के लिए अच्छा रहेगा। क्रोध बढ़ेगा, स्वास्थ्य कष्ट बढ़ेगा, इसलिए इस टाइम पीरियड में भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद दिनांक 20 अक्टूबर से मंगल इस राशि पर अपनी नीच दृष्टि डालेंगे, क्योंकि 20 अक्टूबर को मंगल ग्रह नीच के हो रहे हैं और फिर लगभग पूरा ईयर एंड तक इनकी दृष्टि जाएगी। अब यहां पर कर्क राशि में इनका नीच होना, इधर 4 नंबर में जहां लिखा है, और फिर सामने पत्नी के घर को देखना, तो दाम्पत्य जीवन में कलह कलेश होगा और स्वभाव में चिड़चिड़ाहट, स्वास्थ्य विकार और मानसिक रूप से तनाव ये बढ़ेगा, जो कि अच्छा नहीं है, इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसा आपकी ग्रहों की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा आपके लिए एक देख लेते हैं कि सुंदर राजयोग भी बनेगा क्या, तो मैं ये कहना चाहता हूं वर्ष 2024 में 18 सितंबर से लेकर के और 12 अक्टूबर 2024 तक एक मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग आपके जहां पर 7 नंबर लिखा है, यानी कि चतुर्थ भाव पर बनेगा, और ये राजयोग काफ़ी अच्छा होता है। इसमें मान सम्मान की, सुख साधनों की, प्रॉपर्टी, ज़मीन जायदाद की और माँ का जो स्वास्थ्य है वो बेटर होगा। उस दृष्टिकोण से आपके ग्रह काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। इसके अलावा एक समय आपके लिए बहुत अच्छा, उस पर आप गोल्डन पीरियड लिख सकते हैं, और वो रहेगा 1 जून 2024 से लेकर के और 12 जुलाई 2024 तक। इस टाइम पीरियड में जहां पर 1 नंबर लिखा हुआ है वहां पर मंगल ग्रह का गोचर हो जाएगा और मंगल एक रुचक नाम का महापुरुष राजयोग बनाएंगे और कर्क राशि में बनाएंगे। ये कर्क राशि वालों के लिए बनाएंगे 1 नंबर में, यानी कि कर्म भाव पर। तो नौकरी, नौकरी में ट्रांसफर, प्रमोशन, उन्नति, ऐसे योग बनेंगे। ये आपकी ग्रह स्थिति यहाँ पर मुझे नजर आ रही है। काफ़ी महत्वपूर्ण फल है, पर जब जब मंगल नीच होगा, जब जब मंगल की नीच दृष्टि आपकी कर्क राशि पर पड़ेगी तो आपको उस समय पर मंगल के दान करने होंगे। ये मैं उपाय आपको बता रहा हूँ। लाल चीज़ों का दान करें और हनुमान जी की आपको विशेष रूप से पूजा करनी पड़ेगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। इसके अलावा आप गुड़ का दान करें मंगलवार के दिन, आप चारा गरीब लोगों की मदद करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। भौम गायत्री मंत्र उसका आप जाप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शनि की ढैया के लिए शनि का प्रत्येक शनिवार को आप व्रत भी कर सकते हैं। काली नीली वस्तुओं का, खाने की चीज़ों का दान कर सकते हैं, तेल का, उड़द की दाल का, ऐसी चीज़ों का। आगामी कार्यक्रम में आपके बीच में उपस्थित होऊंगा। अगर आप अपना वार्षिक राशिफल बनवाना चाहते हैं तो उसके लिए मुझे संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त लेता हूं। नमस्कार।